जैसे ही हम अपने जीवन को बढ़ता हुआ देख रहे हैं, हम ये भी देख रहे हैं कि संसार में जीने का और संसार को समझने के तौर तरीके बहुत तेजी से बदलते चले जा रहे हैं। अब प्रश्न यही उठता है कि जीवन में सबसे बड़ा संघर्ष क्या है? इस बदलते हुए जगत के साथ मैच स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना, क्योंकि जो परंपराएं अगर हम एक जनरेशन में देखते हैं कि भाई एक सोच थी एक जनरेशन की, वो दूसरी जनरेशन पहुंचते पहुंचते वो सोच ही बदल जाती है। अब यहां पर एक बड़ा संकट है कि एक तरफ तो हम चाहते हैं कि हमारा देश एक आधुनिक देश बने, एक संसार का महत्वपूर्ण देश बने, शक्तिशाली देश बने। अब एक समय था कि शक्ति का प्रदर्शन जब देश करते थे, बड़े-बड़े देश, क्योंकि दो बड़े महादेश थे, अमेरिका और रूस, इन्हीं की नीतियों पे और छोटे-छोटे देश चला करते थे। तो एक समय था कि लोग अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ को दिखा करके ये दिखाना चाहते थे कि कौन सा बड़ा देश है। तो सारे देशों ने बम बनाने शुरू किए, हथियार बनाने शुरू किए, इतने हथियार बना दिए, इतने बम बना दिए कि वो देश स्वयं नहीं जानता कि वो उन हथियारों, इन बमों का करेगा। लेकिन एक सोच थी कि भाई हमारे पास अगर बम ज्यादा है तो हम सबसे शाली, शक्तिशाली देश बने। फिर परिणाम क्या होने लग गया कि भाई जब आप सारा अपना देश की जो धनराशि है केवल बम बनाने में लगाएंगे या हथियार बनाने में लगाएंगे, तो स्वाभाविक है कि दे-, देश की जो और जरूरतें होती हैं उनके ऊपर आप फोकस नहीं करते हैं। धीरे धीरे हमने देखा यूएसएसआर जो एक रशियन फेडरेशन होती थी उसके अलग-अलग विभाजन होने लग गए, क्योंकि उन्होंने इतना पैसा बम बनाने में लगा दिया कि और जो देश की व्यवस्थाएं होती है, शिक्षा हो गया, आर्थिक व्यवस्थाएं हो गई, इनके ऊपर उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया। तो धीरे-धीरे रशियन फेडरेशन के टुकड़े-टुकड़े हो गए। फिर अमेरिका ने सोचा कि भाई हम आर्थिक मदद से हम अपने आप को शक्तिशाली बना सकते हैं, कि हम और देशों की आर्थिक मदद करेंगे। तो फिर अब धीरे-धीरे एक रूपांतरण आया। फिर आपने देखा कि अमेरिकन पॉलिसीज पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध होने लग गई। सब लोग कहने लग गए कि भाई अमेरिका हमारी इतनी मदद कर रही है तो अमेरिका की बातों को माना जाए। फिर एक रूपांतरण आया। चीन एक ऐसा देश था जहां महाराज जी बताते थे कि जब वो सबसे पहली बार चीन गए थे तो ना उनके पास एयरपोर्ट था, ना उनके पास कोई व्यवस्थाएं थी, इंफ्रास्ट्रक्चर था। तो कहते थे जब प्लेन लैंड होता था वो मैदान से जगह पे लैंड होता था और लोग गाड़ियां लेकर के वहीं पहुंच जाते थे कि भाई जो पैसेंजर है अपनी गाड़ी में बैठ करके चले जाए।
तो मतलब कोई इंफ्रास्ट्रक्चर, कोई चीज नहीं थी। लेकिन पिछले 30 सालों में जिस तरह से चीन ने प्रगति की, और आज आप देखो कि सारे, चाहे आप भारत देश में रह रहे हो, चाहे आप यूरोप में रह रहे हो, चाहे आप अमेरिका में रह रहे हो, लेकिन आधी से ज्यादा चीजें जिसका हम उपयोग करते हैं वो मेड इन चाइना होती है। तो कहने का अभिप्राय क्या है कि शक्ति क्या है, इसकी रूपरेखा बदलती गई। लेकिन जो एक समय शक्तिशाली देश था, अगर वो अपनी समय के साथ रूपरेखा नहीं बदल सका तो कोई और देश शक्तिशाली हो गया। फिर रूपरेखा बदली, अगर अमेरिका चीन के मुकाबले मैन्युफैक्चरिंग में आगे नहीं बढ़ पाया तो चीन आगे निकल गया। अब एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह आता है समाज के आगे और जो समाज को मार्गदर्शन देते हैं कि आने वाले समय में ये बदलाव क्या हो। तो जिस तरह से संसार में विडंबनाएं हैं, जिस, जिस प्रकार की संसार की मुश्किलें हैं, अगर इनके ऊपर गौर किया जाए तो संसार में इतनी परेशानियां नहीं हैं। हम अफ्रीका की बात करते हैं तो अफ्रीका में कहते हैं कि कई देश हैं जहां भुखमरी ज्यादा है, मतलब लोगों को खाना भी नहीं मिलता। वही अमेरिका जैसा देश है, अमेरिका के देश में गेहूं की इतनी प्रोडक्शन है, तो जो गेहूं के व्यापारी है वो चाहते हैं कि जो गेहूं का रेट है वो मुनाफे का रहे, तो कितने टन अनाज वो समुद्र में डुबा देते हैं हर साल। क्योंकि भाई अगर चीज हद से ज्यादा बाजार में मिलेगी तो चीज सस्ती होती रहेगी, लेकिन अगर हमें कल लगेगा कि कल हमें गेहूं नहीं मिलेगा तो हम आज गेहूं का दुगना दाम भी दे सकते हैं, क्योंकि हमें ये चिंता रहेगी भाई कल हम क्या खाएंगे, ये भय रहता है। तो कहने वाला क्या है कि अगर हम देखें कि अफ्रीका में बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन अगर अमेरिका का गेहूं बनाने वाले के अंदर दिल के अंदर करुणा है, अगर उसके अंदर ये सोच है कि मेरे से दूर रहने वाला कोई व्यक्ति दुखी है, उसके जीवन में वो चीज नहीं है जो मेरे पास पर्याप्त है, और अगर उसके अंदर भाव है, अगर उसके अंदर भाव है उसकी मदद करने का, तो जितना गेहूं वो नदियों में बहा रहा है या पानियों में डुबा डुबा करके उसको खत्म कर रहा है, उतना तो गेहूं अगर वो अफ्रीका में भी भेज दे तो किसी ना किसी का तो पेट भरेगा। अब कहने का अभिप्राय यह है कि लोग ये करते नहीं है आज के जमाने में, क्योंकि मोटिव क्या है कि हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, आर्थिक लाभ हमें प्राप्त हो।
लेकिन हमारा मानना है कि आने वाले समय में जो एक दूसरे के दुख दर्द को बांटेगा वही देश सबसे शक्तिशाली देश की तरह उभरेगा। क्योंकि वो समय चला गया कि हम केवल बंदूक दिखा करके अपना, अपना ये दिखा सकते हैं हम कितने शक्तिशाली हैं। तो इसी के लिए भारत देश की भूमिका बड़ी महत्वपूर्ण आने वाले समाज में संसार को मार्गदर्शन देने की रहेगी, क्योंकि भारत देश के पास एक अद्भुत शक्ति है अध्यात्म के रूप में। भारत संस्कृति संसार की सारी संस्कृतियों में से बहुत पुरानी संस्कृति है। वेदों का ज्ञान बहुत से धर्मों के, अभी तक धर्मों का जन्म भी नहीं हुआ था तब वेदों का ज्ञान प्रसिद्ध था। तो कहने लगे, कह-, कहने, कहने का अभिप्राय है कि इतने समय से अगर आप देखो कि भारत देश में, भारत देश की जो एक फिलॉसफी थी वो बांटने की थी और शेयरिंग की थी। भारत का ज्ञान कभी भारत तक सीमित नहीं रहा, भारत का योग कभी भारत तक सीमित नहीं रहा। आज योग प्रशिक्षण से देश विदेश के लोग योग को सीख करके अपने जीवन को खुशहाल बना रहे हैं, अपने समाज को खुशहाल बना रहे हैं। तो कहने का अभिप्राय यही है कि आने वाले समय में भारत को और अन्य देशों के मुकाबले में अपने अस्तित्व को जागृत करना है। ये नहीं कि हम कहें कि भाई हम भी रूस जैसे शक्तिशाली देश हो कि हम बम बनाते रहे, हम भी अमेरिका जैसे इकोनॉमिकली डेवलप्ड देश हो कि हम केवल इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे ही फोकस करें कि भाई पैसा पैसा समाज में होता रहे और पैसे के बलबूते हम सारी समस्याओं का समाधान कर देंगे। नहीं, क्योंकि आज अमेरिका इतना शक्तिशाली देश है, लेकिन आज आप अखबारों में पढ़ो तो अमेरिका में कितनी समस्याएं ये आपको दर्शा देखने को मिलेगी। अमेरिका की जनता अपने राष्ट्रपति का सम्मान नहीं करती, राष्ट्रपति उनका ऐसा है जो अपनी जनता का सम्मान नहीं करता। तो ये देश आगे चल करके कितने समय तक शक्तिशाली रह पाएगा? तो यही आज हमारा मंथन का विषय होना चाहिए कि आने वाले समय में एक भारतवासी होने के नाते हम अपनी भूमिका और अपनी देश की भूमिका संसार में किस रूप में देखते हैं। और इसी के लिए मेरा कहना है कि संसार का सबसे बड़ा संघर्ष सांसारिक परेशानियों से नहीं है। आज लोग कह सकते हैं जी भ्रष्टाचार बहुत प्रबल है, आज हमारे देश की बहुत बड़ी बीमारी और बहुत बड़ा जो एक, एक, अ, रोका है भारत को आगे बढ़ने से, वो भ्रष्टाचार जरूर है। भाई अगर समाज भ्रष्ट है तो समाज कभी आगे नहीं बढ़ सकता। लेकिन कोई आदमी ये कह सकता है कि अकबर के जमाने में भ्रष्ट सरकार नहीं थी? सोचने की बात है, हम उस जमाने में रहे नहीं, लेकिन अगर उस जमाने में भी लोग रहते तो कोई ना कोई तो भ्रष्ट होता। एक सुंदर सी बात हमें याद आए, गुरु महाराज जी अपने सत्संग में इस बात को बता रहे थे कि अकबर के जमाने में एक अकबर के राज दरबारी के ऊपर एक आंचन लगाया गया कि भाई ये बहुत भ्रष्ट व्यक्ति है। तो जब इन्वेस्टिगेशन हुई, उसमें निकाला, कुछ लोग आए राजा के आगे, कहा कि जी इसने हमसे ये पैसे मांगे, हमें ये दबाया, ये किया। अब राजा संतुष्ट हो गए, राजा अकबर, कि भैया ये मेरा जो दरबारी है ये बड़ा बड़ा धोखेबाज है, दगा करता है हमारे राज दरबार से, तो इसकी ऐसी सजा दो कि ये काम तो करे जीवन भर, लेकिन काम करते करते आगे भ्रष्ट ना हो सके। मतलब ना, मतलब काम भी कराओ, मेहनत भी कराओ और ये भ्रष्ट भी ना हो सके, तो ये इसका पश्चाताप होगा। तो राजा अकबर क्या कहते हैं, उसे गुजरात एक समुद्र के तट के किनारे बैठ भेज देते हैं और कहते हैं कि भाई तेरा काम है यहां बैठ करके तू ये गिन कि हर दिन कितनी लहरें आ रही है और जा रही है। अब स्वाभाविक है, राजा का आदेश है, उसे मरना तो नहीं है, तो वो चला जाता है। लेकिन यही सोच है कि भाई हम दंड दे दे एक भ्रष्ट व्यक्ति को और हम सोचेंगे कि भाई दंड के भय से वो व्यक्ति भ्रष्ट नहीं रहेगा, लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं। अब वो आदमी क्या करता है, दरबारी गुजरात के तट पे पहुंचता है। अब गुजरात के तट पे जब बैठ करके लहरें गिन रहा होता है तो वो क्या देखता है कि कोई बड़े बड़े समुद्र के जहाज आते हैं, लेकिन वो समुद्र के तट के किनारे नहीं जा सकते। तो क्या है कि उनका सामान छोटे छोटे फिर नावों में बैठ करके उनको समुद्र के किनारे लाया जा रहा। अब ये व्यक्ति क्या करता है, ये देख लेता है कि भाई बड़े जहाज तो मेरे पास नहीं आ सकते, लेकिन छोटे जहाज तो आ जा रहे हैं। तो वो क्या करता है, सारे छोटे जहाजों के कप्तानों को जाकर के डरा देता है। कहता है कि राजा अकबर ने मुझे यहां भेजा है लहरें गिनने के लिए, और अगर हर दिन मैं सही रिपोर्ट नहीं दूंगा तो क्या होगा, राजा का गुस्सा आएगा, या मतलब कोई ना कोई कार्रवाई होगी। और जब मुझसे पूछा जाएगा कि भाई तुमने लहरों की गिनती में कमी क्यों की, तो मैं तो यही कहूंगा कि छोटे जो नाव वाव आ रहे थे ये डिस्टर्ब कर रहे थे मुझे, कि भाई लहरें आ रही थी, इनकी नाव आती थी, लहर को खत्म कर देती थी, या मैं गिन नहीं सकता था इनके आने जाने से। तो सारे कप्तानों ने भाई अपनी मीटिंग बुलाई, उनने कहा कि भाई कल ये ना हो कि राजा गुस्सा हो जाए और व्यापारी करने की पाबंदी लगा दे। तो उनने क्या किया कि भाई एक साथ कुछ कुछ पैसे इकट्ठा करो और हर महीने इस, इस राजा के जो ये अधिकारी है, दरबारी है, इसको हमें देना होगा, ताकि ये सही खबर ऊपर भेजता रहे कि भाई यहाँ सब कुछ ठीक हो। तो कहने का अभिप्राय यही है भाई, दंड अधर्म क्या है, ये क्या भारत का समाज नहीं जानता? जहां वेदों की रचना हुई, जहां धर्म अधर्म के खिलाफ लड़ना ही सिखाया गया, जहां हम भाई अपने वाहनों में जब हम भगवान की प्रार्थना करते हैं और आरती समाप्त हो जाती है तो हम सबसे पहले क्या आराधना करते हैं कि जी धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो। और ये हम कितने सदियों से कह रहे हैं, ये कोई हमने थोड़ी प्रथा शुरू की, हमसे पहले हमारे पूर्वज आए, वो भी इसी कामना से भारत के समाज में रहते हुए भारत संस्कृति को आगे प्रोत्साहन कर रहे थे कि भाई धर्म की जय हो और अधर्म का नाश होना चाहिए। अब ये सोचने की बात है कि आपने दंड बना दिए, नियम बना दिए, कानून बना दिए, लेकिन अगर हम आज कह रहे हैं कि जी भ्रष्टाचार है, तो इसका मतलब कोई ना कोई तो व्यक्ति भ्रष्ट है। और आप हजारों नियम और लगा दो, हजारों दंड और लगा दो, अगर पहले ही दंड का किसी को भय नहीं तो आप कितने और दंड लगा दो। भ्रष्टाचार केवल दंड लगाने से या किसी को जेल में बंद करने से भ्रष्टाचार थोड़ी दूर हो जाएगा। इसीलिए जो हम मानते हैं कि भारत के आगे जो चुनौती है वो चुनौती देश के हर एक नागरिक के आगे है कि सबसे बड़ी चुनौती है कि हमें अपने आप से लड़ना है। अपने आप से लड़ना क्या है कि अपने अंदर से जब तक हम कमियों को दूर नहीं करेंगे, अपने अंदर से जब तक हम एक सही भारत के निर्माण की चेष्टा को प्रबल नहीं करेंगे और उसको सर्वप्रथम अपनी जरूरतों से आगे नहीं रखेंगे, तब तक भारत विश्वगुरु बने ये एक कहावत ही रह जाएगी, ये एक कहानी ही रह जाएगी और ये आदमी की सोच ही रह जाएगी, लेकिन ये सकारात्मक रूप में हम नहीं देखेंगे। हम देश विदेश जाते हैं, हम कहीं भी जाते हैं तो बड़े आदर और सम्मान से भारत के लोगों के बारे में हर एक देश का नागरिक, मतलब विदेश का नागरिक भारत की लोगों के मतलब समूह को बड़े सम्मानित रूप से देखता है। क्योंकि जब भारत का व्यक्ति विदेश जाता है, वहां रहता है, तो बड़ी औपचारिकता से रहता है, बड़े संयम से रहता है और बड़ी मेहनत और लगन से काम करता है। और देश के लोग हैं, कोई देश के लोग हैं जो भाई काम पे समय पे नहीं पहुंचेंगे, कोई है आलसी हो जाते हैं, कोई अपने ही देश में रहते हुए भाई पूर्ण रूप से काम नहीं करते, वो चाहते हैं कि भाई हम अपने देश में रह रहे हैं, कुछ फैसिलिटी तो हमें फ्री में मिलनी चाहिए, वो काम मेहनत नहीं करना चाहते। लेकिन भारत का नागरिक कहीं भी जाता है तो बड़ी मेहनत से, लगन से, परिश्रम से अपने समाज को वहां संवारता है। लेकिन अब हम अपने ही देश में देखें, बाहर जाकर तो हमने बहुत अच्छे अच्छे उदाहरण पेश कर दिए, लेकिन छोटी छोटी लोगों की नासमझी के कारण आज हमारा ही जो देश है वो क्या है, एक अग्नि में जल रहा है। लोग धर्म के नाम पर लड़ते हैं, मजहब के नाम पर लड़ते हैं और लोग लड़ा रहे हैं लोगों को। एक बड़ी सुंदर बात याद आई मुझे, एक वैज्ञानिक ने एक परीक्षण किया, उसने पांच बंदरों को एक कमरे में बंद किया। कमरे के बीच के अंदर उसने एक सीढ़ी रखी। तो जब एक बंदर सीढ़ी पे चढ़ता था केले को लेने के लिए, ऊपर सीढ़ी के ऊपर केला रखा, तो वो वैज्ञानिक क्या करते थे, चारों ओर जो बंदर थे जो नहीं चढ़ पा रहे सीढ़ी के, उनके ऊपर पानी का छिड़काव करते थे, बड़े ठंडे पानी। अब क्या होने लग गया, जैसे ही कुछ दिनों बाद जैसे ही वो बंदर जो ऊपर जाकर के फल लाता था, जैसे ही वो सीढ़ी की तरफ बढ़ा, वो चार बंदर क्या थे, उनको डर लगने लग गया कि भाई अभी पानी का छिड़काव होगा जैसे ही सीढ़ी को छुएगा, तो वो अपने आप तुरंत जल्दी जा करके उस बंदर को पकड़ करके उसकी पिटाई करने लग गए। अब क्या होने लग गया, जो भी सीढ़ी की तरफ चढ़ता ये चार बंदर उसको पकड़ के पीटते। अब पहले बंदर को तो समझ में नहीं आ रहा कि भाई ये क्यों हो रहा है, वो तो कह रहा है कि भाई हमारा खाना वहां पड़ा है, हमें भूख लग रही है, हमें खाना जाना चाहिए, खाना ये केले खाने चाहिए। लेकिन वो चार बंदर जिसके ऊपर बार बार ठंडे पानी का छिड़काव होता था, वो उस भय में आकर के वो उस पहले बंदर को मारने लग गए। अब वैज्ञानिकों ने क्या किया कि धीरे धीरे वो जो चार बंदर थे उनमें से भी बंदर बदलने लगे। तो जैसे ही एक बंदर सीढ़ी की तरफ जाता, वो जो तीन बंदर थे जिनके ऊपर पानी का छिड़काव होता वो तो भय में आकर के मारते, लेकिन वो जो चौथा बंदर नया आया उसके ऊपर कभी पानी का छिड़काव नहीं हुआ। लेकिन ये देख करके कि ये तीनों बंदर इस बंदर को मार रहे हैं, वो भी उस बंदर को मारने लग गया। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, उन्होंने एक और बंदर को निकाला जिसके ऊपर पानी का छिड़काव होता था। ऐसे ऐसे करके उन्होंने सारे बंदर रिप्लेस कर दिए। फिर क्या हुआ, जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट को देखा तो जैसे ही वो व्यक्ति, मतलब पहला बंदर वो सीढ़ी की तरफ जा रहा है वो केले को निकालने के लिए, तो चारों नए बंदर है उनके ऊपर जीवन में कभी पानी का छिड़काव नहीं हुआ, लेकिन आदत बन गई कि भाई ये जैसा ही पहला बंदर सीढ़ी को छूटा इसकी पिटाई करो। <laughs> अब अगर किसी से पूछा जाए कि अगर बंदर बोल सकते और वैज्ञानिक लोग उससे संपर्क कर सकते भाषा से, तो वैज्ञानिक लोग यही तो पूछते उससे कि भैया आप लोग आए इस पिंजड़े में, आप लोगों ने इस बंदर को क्यों मारा? तो वो जो चार बंदर है जो मार रहे हैं लेकिन उनके ऊपर पानी का छिड़काव कभी नहीं हुआ, वो तो यही कहेंगे क्योंकि जी हमें क्या पता, इस बंदर की पिटाई तो पहले से होती भी आ रही है, हम भी उसकी पिटाई कर रहे हैं, यही तो बोलेंगे और क्या बोलेंगे। अब इस कहानी को सुनकर के हम जरूर हंस रहे हैं, मतलब ना, क्योंकि हंसी की कहानी है, क्योंकि हम कहेंगे बंदर का कोई दिमाग ही नहीं होता। लेकिन अगर इस कहानी को आप, आप हमारे वास्तविक आज के जगत में डालो तो आदमी का भी तो यही हाल है बंदर की तरह। कोई हमें कहता है इनको मारो और हम लड़ने के लिए तैयार हो जाते, लेकिन कोई प्रश्न करता है कि हम क्यों मारे, हम ये क्यों करें, कोई प्रश्न नहीं करता, क्योंकि हमें लगता है कि जी पहले से ये चीजें होती हुई आ रही है और अभी भी हमें ये करनी है।
और इसी ना पूछने का फायदा गलत प्रकार के जो लोग होते हैं, जो चाहते हैं कि वैमनस्यता फैले, नफरत फैले, गरीबी फैले, ताकि उनका वर्चस्व रहे, उनकी शक्तियां रहें, लोग कल उनके आगे हाथ जोड़े, घुटने टेके और वो बड़े से बड़ा व्यक्ति बन सके, और वो इस भ्रम को फैलाते हैं। तो आज मेरा ये कहना है कि सबसे बड़ा जो संघर्ष है कि आज जो चुनौती समाज के प्रति या भारत देश के प्रति है, वो है कि हमें इंडिविजुअल को समझाना है, जो व्यक्ति विशेष है उसे समझाना है। अगर उसकी धारणा अटूट है, अगर उसके संस्कार अटूट है, तो आपको ये भी नहीं बोलने की जरूरत है उसे समाज में क्या करना है। एक उत्कृष्ट उदाहरण बनके वो समाज में अच्छे ही काम करेगा, धर्म की ही विजय स्थापित करेगा और धर्म का नाश करेगा। तो जो शास्त्रों में लिखा हुआ है वो तो स्वतः ही होगा, लेकिन इसमें संघर्ष हम सबको अपने आप से करना है। इसलिए महान पुरुष इसी चीजों को समझाते हैं कि अपने आप से संघर्ष करना क्यों जरूरी है, क्योंकि भाई हमारे अंदर से ही हर एक बुरे प्रभावों का जन्म होता है, और अगर हम चाहे उन बुरे प्रभावों को हम अपने अंदर ही खत्म कर सकते हैं। ये भी हमारे अंदर शक्ति है, पर मन की चंचलता है जो हमें ये करने नहीं देती आसानी से। बहुत संघर्ष होता है। आज आप देखो समाज में इतनी ऊंची, इतनी दरारें हैं, इतनी मतलब अमीरी और गरीबी में इतना एक, एक अमीर आदमी किस तरीके से अपना जीवन जी रहा है संसार में, और एक गरीब आदमी किस तरह से अपना जीवन जी रहा है, ये भी हमें प्रत्यक्ष देखने को मिलता है। अब इस दूरी को मिटाना है तो भाई अगर इच्छा अमीर आदमी में भी हो और गरीब आदमी में भी हो तो दूरियां मिट सकती है। लेकिन आज जिस तरह से हम भारत देश को देख रहे हैं कि अमीर और अमीर होते चले जा रहे हैं, गरीब और गरीब होते हुए जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं तो ये मंशा नहीं है ना कि भाई समाज एक हो, समाज आगे बढ़े। कहीं ना कहीं एक अमीर आदमी सोच रहा है मैं और अमीर हूं और ये आदमी मेरे से और अमीर ना हो जाए, कहीं ना कहीं ये मंशा तो है। तो लड़ाई ये थोड़ी है कि आज हमारे पास माध्यम नहीं है या भारत सरकार के पास इतना धन नहीं है कि भाई किसी की व्यक्ति की स्थिति को वो बदल दे। लेकिन आज क्या हो गया है, बड़े दुख की बात है कि हम मानसिक रूप से हमारा एक डिस्कनेक्ट हो रखा है। हम लोग एक कमरे में बैठ करके नीतियां बना सकते हैं कि भाई भारत देश कैसा होना चाहिए, लेकिन जब तक जमीनी हालातों पे हम उतर करके बदलाव को नहीं लाएंगे, एक गरीब से गरीब देशवासी के अंदर एक प्रेरणा होनी चाहिए, ये देश मेरा भी है। ये नहीं कि मेरा जीवन केवल भाई लोगों की गालियां, लोगों के मतलब जुल्मों को ही सहने के लिए मेरा जीवन बना है और इसी का मेरा आधार है। क्योंकि अगर उसके, अगर एक गरीब व्यक्ति के अंदर ये भावना आ जाए तो जरूर हमारा समाज या हमारा देश कुछ गलत नीतियों पे चल रहा है। तो कहने का अभिप्राय ये है कि आध्यात्मिक मंथन जब तक हमारे जीवन में, हमारे समाज में ना हो, तब तक जो आने वाली चुनौतियां हैं, इन चुनौतियों को सामना करने में सक्षम नहीं रह सकते। इसी के लिए महान पुरुष बार बार समझाते हैं कि अपने आप को जानो, अपने आप को समझो। अगर एक गरीब व्यक्ति अपने दो रोटी खा करके, अपने खेत में मेहनत करके अगर संतुष्ट रह सकता है, तो इसका मतलब संतुष्ट रहने के लिए हमें और चीजों की जरूरत नहीं है। संतुष्ट रहने के लिए एक सोच का प्रबल होना बहुत जरूरी है कि जो मुझे भगवान से मिला है वो पर्याप्त है। इसको कहते हैं संतुष्टि। संतुष्टि अगर हमारे जीवन में आध्यात्मिक बैलेंस ना हो तो ये संतुष्टि कभी नहीं आ सकती। हम देश विदेश जाते हैं, देश विदेश में भाई कोई प्रेमी है जो बहुत अमीर भी है, कोई प्रेमी है जो बहुत गरीब भी है। अमेरिका में भी रहने वाले बहुत प्रेमी हैं जो बहुत गरीबी में रह रहे हैं, मतलब गरीबी में मतलब बहुत मेहनत करनी होती है अपने जीवन को प्रवाह करने के लिए। लेकिन जब हम उनसे मिलते हैं, उनसे बात करते हैं, उनके घरों में जाते हैं, तो हमें उनके घरों में किसी नेगेटिव फीलिंग का आभास नहीं होता। हम मेक्सिको जाते हैं, बहुत गरीब देश है, वहां गुरु महाराज जी ने बहुत पहले प्रचार शुरू किया, महात्मा फकीरानंद जी गए। अब वहां अमेरिका की जो हमारे भाई जी लोग हैं वहां जाकर के प्रचार करते हैं, तो एक अगाध समाज वहां जुड़ा हुआ है। लेकिन वहां की बहुत अलग अलग परेशानियां हैं देश में। कभी देश में दंगे हो रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, आर्थिक स्थिति देश की ठीक नहीं है। कुछ कुछ लोग हैं जिनकी कभी नौकरियां चली जाती है रातों रात, सवेरे उन्हें नहीं पता भाई कल हम अपने बच्चों के लिए खाना कैसे लाएंगे। लेकिन जब हम इन प्रेमियों से मिलते हैं तो इनके चेहरे पे हम खुशी पाते हैं। जब हम उनसे बात करते हैं कि जी कल का क्या होगा, तो वो कहते हैं कि आज तो गुरु महाराज जी ने हमें दे दिया ना, कल का कल देख लेंगे। तो आप ये सोचने की बात है ना कि भैया इतनी दूर रहते हुए भी अगर एक आदमी दरिद्र परिस्थिति से है और उसके मन के अंदर मतलब हर एक रीजन है गुस्सा होने का, गलत काम करने का, किसी का और का अधिकार छीनने का, अपने अधिकार को पूरा करने के लिए, उसके पास तो रीजन है। वो तो बेचारा कल ये नहीं जानता कि कल अपने बच्चों को खाना कैसे खिलाएगा। लेकिन अगर उसके अंदर कोई वैमनस्यता नहीं है, अगर वो आज के जीवन से संतुष्ट है, कल के कि कल क्या होगा इसके भय में नहीं जी रहा, तो उसका जीवन तो सार्थक ही है ना एक रूप से। और हम भारत देश में देखते हैं कितने अमीर अमीर प्रेमी लोग हैं। अगर माता जी के पास आते हैं तो वो कुछ उल्टा ही मांगेंगे, कुछ सही नहीं मांगेंगे। वो कहेंगे कि जी इतने का वो नहीं हो रहा बिजनेस, पहले इतने का होता था। मतलब ना, अगर देखो हम संसार की चीजों की वासनाओं की कामना कर रहे हैं, क्योंकि एक रूप से हमारे पास पर्याप्त है, हमारे पास घर भी है, गाड़ी भी है, कल इतना पैसा भी बैंक में है कि हमारी नौकरी भी चली जाए, दुकान भी बंद हो जाए, तो अपना जीवन तो हम चला सकते हैं। ऐसे ऐसे लोग हैं, लेकिन संतुष्टि होने के कारण उनके पास पर्याप्त भी है, लेकिन वो खुश नहीं है।
तो कहने का अभिप्राय यही है कि जो आध्यात्मिक चिंतन है, आध्यात्मिक मंथन है जीवन में, वो एक इंसाइट को डेवलप करता है, एक सोचने के तरीके को डेवलप करता है। और जब तक जीवन का सोचने का तरीका सही नहीं है तब तक हम जीवन में एक वायबल चेंज, एक पॉजिटिव चेंज नहीं ला सकते। चेंज तो होगा, किसी ने कहा the only thing inevitable is change, कि परिवर्तन शेष है, आज नहीं तो कल आपके जीवन में कोई ना कोई परिवर्तन होगा, लेकिन परिवर्तन आपके अनुकूल है कि नहीं वो एक अलग प्रश्न चिन्ह। तो मेरा यही कहना है कि आज जब हमें मौका मिला है केवल अपने लिए जीने का नहीं, लेकिन अपने देश के लिए भी जीने के लिए, अपने समाज के लिए भी जीने के लिए, तो जीवन को जीना है तो एक उत्कृष्ट उदाहरण बन करके, एक पॉजिटिव एग्जाम्पल बन करके हम जीवन को जिए। और जब हम अपनी लड़ाई को पूरी तरह से लड़ेंगे, जब पॉजिटिविटी की स्थापना हम अपने अंदर करेंगे, तभी हम एक पॉजिटिव एग्जाम्पल बन सकते हैं। अगर हमारे जीवन में ही नेगेटिविटी है तो हम किसी को पॉजिटिव होने की शिक्षा कैसे दे सकते हैं। तो मेरा यही कहना है कि भाई कार्यक्रम तो आगे भी होते रहते हैं, लेकिन हर एक कार्यक्रम हमें एक मौका देता है कुछ नया सीखने का। बहुत से लोग हैं जो पहली पहली बार इस कार्यक्रम में आए होंगे, आज उन्हें कुछ सीखने का मौका मिला है, लेकिन संसार से प्रश्न करना आपका अधिकार है, वो प्रश्न करना आप मत भूलो। अगर मेरे जीवन में कोई नेगेटिव हो रहा है तो मैं उससे प्रश्न करूं, उसे क्वेश्चन करूं। अगर मेरे जीवन में कुछ पॉजिटिव हो रहा है मैं उससे क्वेश्चन करूं। और जब आप क्वेश्चन करते हैं तो उसके मंथन से ओजस प्राप्त होता है, एक विवेक आपको प्राप्त होता है। इसी के लिए आदि गुरु शंकराचार्य जी क्या कहते हैं कि नित्य अनित्य विवेक विचारा। विवेक से, बुद्धि से, इंटेलिजेंस से आप संसार को क्वेश्चन करो, ये क्यों हो रहा है। और जब आप क्वेश्चन करोगे तो वो क्वेश्चन अपने आप आपके जीवन में एक आध्यात्मिक क्रांति को लाएगा। और जब आध्यात्मिक क्रांति शुरू होती है तो वो संपन्न भी होती है। जब आप अपने कदम आगे बढ़ाते हो तो आपकी मंजिल और करीब आती है। तो यही कहने का मतलब है कि आज हमें एक बहुत सुंदर मौका है अपने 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 आप को समझने का। और यही गुरु महाराज जी ज्ञान द्वारा हमें बताना चाहते हैं कि हम सब के अंदर एक हिडन पोटेंशियल है, हमारा एक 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 हिडन टैलेंट है जिसको हम नहीं जानते, क्योंकि हम संसार की परेशानियों से अवगत हैं। मन हमेशा संसार की वासनाओं में भाग रहा है, कभी हमें समय नहीं मिला अपने आप को जानने का। लेकिन जब हमें ज्ञान मिलता है तो गुरु महाराज जी पल भर के लिए हमारा जो अटेंशन है समाज की वासनाओं से हटा करके अपने अंदर विलीन करते हैं। अपने ध्येय में अपने मन को विलीन करना ध्यान लगाने वाला ध्यान। जब आप ध्यान से अपने अंदर विलीन करोगे, अपनी आत्मा में विलीन करोगे, अपनी श्वासों में विलीन करोगे, तब आप ध्यान कर रहे हैं और आप ही ध्याता है, इसमें कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्व ही नहीं है। लेकिन एक चीज का होना जरूरी है कि भाई ध्येय तो मेरी श्वास है, लेकिन मैं किस चीज को इसमें विलीन करूं, तो वो साधन क्या है कि मन इसमें विलीन हो जाए। तो उसी को समझाने के लिए और सरल बनाने के लिए, इस प्रोसेस को सरल बनाने के लिए गुरु महाराज जी हमें Aatma Gyan देते हैं, चार क्रियाओं से बोध कराते हैं। और जिन लोगों को उपदेश है, जब भी आप भजन में बैठते हैं, सुमिरन में बैठते हैं, इन चार क्रियाओं का उपयोग करते हैं, तो ये चार क्रिया क्या कर रही हैं? जरूर आप एक आसन में हैं, प्राणायाम का उपयोग कर रहे हैं, लेकिन सबसे पहले चार क्रिया आपकी मन की शक्तियों को आपके अंदर केंद्रित कर रही है कि धीरे धीरे मन अंदर केंद्रित हो, मन अंदर केंद्रित हो, धीरे धीरे मन का सोचना, भागना, ये जो इधर उधर भागना है कि भाई मैंने अलार्म लगा रखा है, आधा घंटा हुआ कि नहीं तब तो मैं उठूंगा। अगर भजन से पहले ही अलार्म लगा दिया तो पूरे भजन के समय में तो अलार्म का ही चिंतन हो रहा है। तो ये जो मन का भागना है ये धीरे धीरे शांत होता है और निरंतर अभ्यास से फिर व्यक्ति अपने अंदर छिपी हुई शक्तियों को जानता है। और हम देखते ही हैं भाई कितने समाज के उदाहरण हैं हमारे चारों तरफ। आज हम भी दरबार में बैठे हुए हैं तो किसी व्यक्तित्व ने हमें प्रेरित किया और उसका व्यक्तित्व अलग कैसे था भाई? अगर वो भी गुस्सा कर रहे होते तो भाई प्रेरणा तो घर में हर एक व्यक्ति को अपनी बीवी से ही मिल जाती है। अगर गुस्से से ही प्रेरणा होती या चेंज होता, हमें कोई बाहर जाने की जरूरत थोड़ी है। क्योंकि देखो किसी ने सही कहा, किसी दूर दार्शनिक ने, उसने कहा शादी से पहले नौ देवियों का वास होता है एक महिला के अंदर, लेकिन शादी के बाद कौन सी देवी प्रकट होगी ये पति के कर्मों पे निर्धारित होता है। तो कहने, तो कहने का अभिप्राय यही है कि आज हम यहाँ बैठे हैं, दरबार में बैठे हैं, तो किसी महात्मा बाई जी को देख करके या किसी प्रेमी जन को देख करके तो आपको प्रेरणा मिली होगी कि भैया इनका जीवन हमसे अलग कैसे है, ये भी हमारी तरह ट्रेन में धक्के खा रहे हैं, बसों में धक्के खा करके निकलते हैं। हम तो जब बस से निकलेंगे तो मन में इच्छा होती है अगली बार बैठूं तो मैं दस लोगों को मैं भी धक्का दूं, क्योंकि वो जब मुझे धक्का मिला है तो यही सोचते हैं कि भाई अपनी परेशानी किसी और पे डाल दो तो परेशानी कम हो जाती है, तो हम भी धक्का देंगे तो हमें बड़ा अच्छा लगेगा। लेकिन दूसरे व्यक्ति निकलते हैं वो हंसते हंसते निकल रहे हैं, मतलब संसार की कोई भी खींचातानी में वो चेहरे पे मुस्कान लेकर के उन संघर्षों से लड़ते चले जा रहे हैं, आगे बढ़ते चले जाते हैं। और उनके जीवन में भी परेशानी हम देख रहे हैं, देख रहे हैं कि भाई बड़े गरीब परिवार से हैं, लेकिन कभी कंप्लेंट नहीं करते। कभी गुरु महाराज जी के आगे आकर के उन्हें ये कहानी होगा कि जी मेरी नौकरी लगा दीजिए, मेरे जीवन में परेशानी है। भाई विश्वास है कि भगवान है तो भगवान हमारी कमियों को दूर भी करेगा, इसका भी तो विश्वास होना चाहिए ना। ये आधा विश्वास क्या होगा कि हम भगवान में विश्वास रखते हैं लेकिन भगवान हमारी मदद करेगा, इस पे विश्वास नहीं है।
तो कहने का अभिप्राय यही है, ये समाज और ये जो ये जो संसार है, ये पल पल हमारी परीक्षा रहता है, ये देखने के लिए कि जो हम कह रहे हैं लोगों के आगे, इस पे हम स्वयं खड़े उतर रहे हैं कि नहीं। और जीवन का यही सबसे बड़ा संघर्ष है जो मैं कह रहा हूं अपने आप से। एक व्यक्ति था, समाज में बड़ा परेशान था, तो एक साधु महात्मा के पास जाता है, कहता है कि महात्मा जी मुझे अपनी चरण में ले लो, मैं नहीं अब संसार में रहना चाहता। महात्मा जी उसके ऊपर दया करके उसे आश्रम में रख देते हैं। अब स्वाभाविक है कि भाई घर में तो सवेरे उठो, अपने चाय भी बनाओ, अपने कपड़े भी धो, मतलब कितने काम है अपने आप ही करने, तब जाकर के जीवन की शुरुआत होती है। अब आश्रम का जीवन सरल है, कोई खाना भी बना देगा, चाय भी मिल जाती है। अभी आप भंडारे में जा रहे हो तो भंडारे में खाना तो मिलेगा ही ना आपको, पहले से तैयार हुआ। ऐसे ही उस व्यक्ति ने कहा कि भाई ये तो जीवन बड़ा अच्छा है। अब भाई अच्छा ही है जब सवेरे मेहनत नहीं करनी है और हर चीज अपने आप हो रहा है और आपको केवल बैठ करके आश्रम की थोड़ी बहुत चीजें की साफ सफाई करनी है और ध्यान करना है। अब बस कुछ महीने बाद वो व्यक्ति ये समझने लगता है कि उसने सब कुछ जान लिया, क्योंकि होता ही है भाई, अब आप जिस तरह से जीवन को जी रहे हो, दस प्रकार की परेशानी है, आदमी का मन अपसेट है, अब आश्रम में वो परेशानियां है ही नहीं, वो खींचातानी है ही नहीं, तो आदमी को लगता है कि बड़ी अच्छी शांति का आभास हमें हो रहा है, बड़े सुख और उसका मतलब ना निर्वाण का आभास हो रहा है। अब उस व्यक्ति का अहंकार इतना प्रबल हो गया कि एक दिन अपने गुरु महाराज जी के आगे चला गया और कहने लग गया, गुरु महाराज जी अब मैंने सब कुछ जान लिया जो जानने के लिए शेष है। तो गुरु महाराज जी ने कहा कि अच्छा बताओ तुमने क्या क्या जाना। तो वो व्यक्ति कहने लग गया कि जी पहले मेरे जीवन में बहुत गलत गलत ख्याल आते थे, अब वो ख्याल आते नहीं। पहले मेरे जीवन में मुझे बड़ी अशांति रहती थी, अब वो अशांति नहीं रहती। फिर उनने कहने लग गया कि पहले मुझे गुस्सा भी बहुत आता था, अब जैसे ही ये कहा कि कहने वाले थे कि अब मुझे गुस्सा नहीं आता, वो क्या उनके जो गुरुदेव होते हैं वो एक डंडा लेते हैं और जोर से उसके सिर पे मारते हैं। अब जब डंडा पड़ता है तो वो क्या था जो कहने वाले थे कि गुस्सा नहीं आता, वो तो गुस्सा कहाँ, नहीं गुस्सा तो आया, और वो एकदम गुस्सा हो गया, अपने गुरु महाराज जी को डांटने लग गए कि अरे मारना था हल्के से मार देते, इतनी जोर से मारने की क्या जरूरत है, अगर मेरा सिर फट जाता और मैं मर जाता तो। तो गुरु महाराज जी कहते हैं अभी तो तुम कहने वाले थे ना पहले मुझे गुस्सा भी आता गुस्सा भी नहीं आता, अगर गुस्सा नहीं आता तो ये गुस्सा कहाँ से आया। इसका मतलब बहुत चीजें अभी हमने जानना शेष है जीवन में। अगर हम सोचते हैं कि भाई क्लास टेंथ का एग्जाम देना या क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम देना जीवन की सबसे बड़ी परेशानी है, तो अभी तो आपने जीवन जिया ही नहीं। फिर आदमी सोचता है भाई नौकरी लेना जीवन की बड़ी परेशानी है, तो अभी तो आपकी शादी भी नहीं हुई।
फिर आदमी सोचता है यार शादी में ही जीवन में मतलब ना उसको निभाना बड़े, बहुत बड़े, बहुत बड़ा संघर्ष है जीवन का। तो फिर जीवन में आपके अभी परिवार का प्रजनन नहीं हुआ, बच्चे नहीं हुए। अब जैसे जैसे आप एक स्टेप से दूसरे स्टेप जाओगे आपको यही लगता है कि जो मैं अभी कर रहा हूँ ये जीवन की सबसे बड़ी परेशानी है। लेकिन आज मैं अगर आपसे पूछूं कि आप टेंथ का एग्जाम आपको बड़ा मुश्किल लगता था, तो आप हंस करके उसको टाल देंगे कि नहीं नहीं वो तो हमारी ना समझी थी, वो तो जीवन में और भी बहुत बड़ी बड़ी परेशानी है, उसके आगे तो ये क्लास टेंथ का एग्जाम देना तो कुछ भी नहीं है। जब हमारे ही सीनियर हमको समझाते थे, कहते थे अरे आंखें बंद करके एग्जाम दे दो, लेकिन जो एग्जाम दे रहा है उसको तो यही भय है भाई मैं फेल ना हो जाऊं, उसी भय में वो जी रहा है। तो ज्ञान क्या करता है, हमें भय में जीना नहीं सिखाता। और अगर आप अपने ही भय से मुक्त हो तो आप आजाद हो, और अगर आप आजाद हो तो कौन सी चीज है जो आपको बांध सकती है? आजादी का मतलब ही यही होता है कि आप बंधे हुए नहीं हो। तो कहने का अभिप्राय है कि आज मानसिक तौर से हमें आजाद होना है। आज सारी आजादी आपको है, आप भारत देश में रहते हो। एक समय था कि जब भारत आजाद हुआ और हमारे जो सबसे पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू जी, वो कहीं एक रैली को संबोधन कर रहे थे, तो वहां एक सरदार उठ करके, एक सरदार जी उठ करके उनके कॉलर को पकड़ लेते हैं, कहते हैं आप किस आजादी की बात कर रहे हैं, मेरा घर था लाहौर और मुझे घर से निकाल दिया गया और मेरा पंजाब के दो टुकड़े हो गए, मतलब हमारे देश के दो टुकड़े हो गए, आप किस आजादी की बात करते हैं? तो पंडित नेहरू जी बड़े प्रेम से उसे समझाते हैं कि मैं इस आजादी की बात करते हो कि आजाद देश में आप भारत के प्रधानमंत्री का कॉलर तो पकड़ सकते हो, अगर अंग्रेजी समय होता और किसी का कॉलर पकड़ते तो क्या होता तुम्हारे साथ, वो भी। तो कहने का बात है कि सोच की परिवर्तन होना चाहिए और आज उसी चीज के ऊपर हमें मंथन करना है कि किस सोच से हम अपने जीवन को जिए ताकि भारत एक विश्व गुरु बने। ये नहीं कि भारत विश्व गुरु बन चुका है, आज उस सोच को भी साकार करने में बहुत बड़े संघर्ष की जरूरत है। लेकिन वो संघर्ष आपसे शुरू होगा, आपके संस्कारों से होगा, आपकी निष्ठा से होगा, भारत के प्रति आपके समर्पण से होगा। भाई ये नहीं, भाई एक समय था बहुत सी आर्थिक समस्या अमेरिका में भी आई, उस समय जॉन एफ केनेडी उनके उनके प्रेसिडेंट थे। इतनी कोल्ड वॉर होती थी कि सारा जो धन राशि थी ये बम बनाने में ही खर्च कर देते। तो बहुत सी चैलेंजेस थे America as as a super power के पास भी, लेकिन उन्होंने एक नारा अपने देश को दिया जॉन एफ केनेडी ने, और जॉन एफ केनेडी ने ये नारा दिया कि भाई ये मत पूछो कि तुम्हारा देश तुम्हारे लिए क्या कर रहा है, तुम ये पूछो कि हम अपने देश के लिए क्या कर सकते हैं। और उस नारे ने मतलब अमेरिका के अंदर एक ऐसी क्रांति, अमेरिका के प्रति, अमेरिका के स्पिरिट के प्रति एक ऐसी क्रांति को उत्पन्न किया कि आज आप देख लो अमेरिका एक सुपर पावर है। अमेरिका में वो टेक्नोलॉजीज का जन्म होता है, डिजाइन्स का जन्म होता है। अब सारे लोग जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में है वो देखते हैं कि भाई अगर हमें अच्छा जीवन को जीना है तो अमेरिका चलो, वहां जीवन अच्छा है, साकार।
तो कहने का अभिप्राय कि एक नारे ने उन-, उनकी, उनकी देश के स्पिरिट को बदल दिया। आज आप देखो, हम भारत की संस्कृति के बारे में कहते हैं, भारत के संविधान के बारे में कहते हैं, लेकिन कौन व्यक्ति है जो भारत के संविधान पे चल रहा है? आप बताओ। यहां से कोई बड़ा व्यक्ति, यहां से कोई बड़ा व्यक्ति अपनी गाड़ी में निकलेगा तो हम तो कहते हैं ना कि जी पुलिस वाला, मतलब कि पुलिस डिपार्टमेंट भ्रष्ट है, कि पुलिस में बहुत भ्रष्टाचार है, जैसे सारे डिपार्टमेंटों में हम कहते हैं भ्रष्टाचार है। लेकिन एक पुलिस वाला जो इस ठंड में भी अपनी ड्यूटी दे रहा है, वो तो अपनी ड्यूटी दे रहा है ना। एक बड़ा अमीर आदमी आता है, सिग्नल तोड़ करके चले जाता है, जब उसका, उसको रोका जाता है तो वो अमीर आदमी है जो पढ़ा लिखा है, जिसको भारत के संविधान के बारे में सब कुछ पता है, मतलब बोल सकता है, एजुकेटेड है, लेकिन वही 500 रुपए का नोट निकाल करके उस व्यक्ति को प्रलोभन कर रहा है उसे भ्रष्ट होने के लिए। तो आप बताओ भ्रष्ट कौन है? तो जो लोग आज समाज के लीडर्स बनते हैं, अगर हम ही भारत के संविधान पे नहीं चल रहे हैं तो हम कैसे किसी को प्रेरणा दे सकते हैं कि भाई तुम भ्रष्ट मत हो? तो यही है ना, हम सब लोग अपने जीवन में किसी ना किसी रूप से एक शॉर्टकट चाहते हैं, क्योंकि हम कष्टों को झेलना नहीं चाहते। लेकिन अगर कष्टों को झेलोगे नहीं तो जीवन साकार नहीं हो सकता। तुम कभी नहीं जान सकते जो तुम्हें मिला है किस, किस अनुभव से मिला है। भाई हम लोग जब छोटे थे तो देहरादून यूपी का एक छोटा सा हिस्सा था। देहरादून में सोलह-सोलह घंटे लाइट नहीं होती थी, लेकिन फिर भी जीवन चलता था। ये तो नहीं कि जीवन समाप्त हो गया या हम पढ़े लिखे नहीं, हम पढ़े लिखे बड़े हुए, जब तक हम भाई कॉलेज तक पहुंचे तब तक उत्तराखंड को आजादी मिल गई। आज हम जब बच्चों से मिलते हैं तो बच्चों की ये कंप्लेंट होती है कि भाई एक घंटा लाइट कैसे चली गई। अगर एक घंटा लाइट चली जाएगी तो उनको लगता है उनका जीवन समाप्त हो गया, क्योंकि व्हाट्सएप नहीं चलेगा, इंटरनेट नहीं चलेगा, फेसबुक नहीं चलेगा। लेकिन एक समय जीवन तभी भी चलता था जब 16 घंटे लाइट नहीं होती थी। अगर हम कल अमेरिका भी चले जाए और वहां मतलब कुछ आंधी तूफान से अगर 3 दिन लाइट भी चली जाए तो भारत का ही व्यक्ति है जो अमेरिका में खुशहाल रह पाएगा, क्योंकि भाई उसको आदत है <laughs> भारत देश से, जहां 16-16 घंटे बिजली नहीं है हमारा जीवन चल सकता है। लेकिन एक अमेरिकन जिसको आदत है, कभी उसने बिजली जाते हुए देखी नहीं, अगर उसके जीवन में एक दिन बिजली चले जाए, आपको पता है उसका जीवन समाप्त होने की कगार पे आ जाएगा। उसको समझ में नहीं आएगा कि जीवन कैसे जिया जाए, क्योंकि उसके जीवन में वो संघर्ष कभी नहीं आया। और वो संघर्ष कभी नहीं आया, उसका जीवन कमजोर हो गया, उसकी सोच कमजोर हो गई, उसकी सहन शक्ति कमजोर हो गई। अब भारत से जो व्यक्ति निकला, क्योंकि हमने एक अलग जीवन को एक्सपीरियंस किया है, कल अगर वो चीज हमें नहीं भी मिले तभी भी हमारा जीवन आगे चलेगा। तो संघर्षों ने हमें कमजोर नहीं किया, बल्कि जो बचपन में हमने संघर्ष लिया, 16 घंटा नहीं बिजली रहने का, गर्मी में पंखे के नीचे बिना पंखे हुए चलते हुए वो बिना पंखा चले हुए पंखे को सोलह घंटे तक देखना कि काश बिजली होती तो ठंडी हवा मिलती। तो ये संघर्ष ने हमें और मजबूत बनाया। अब कल कोई पंखा चले ना चले, एसी ना चले, हमें पता है हम अपने जीवन को साकार रूप से जी सकते हैं। तो जीवन में संघर्षों से नहीं डरना चाहिए और जीवन में संस्कारों को मजबूत बनाना चाहिए, तभी हम जीवन में आगे बढ़ सकते हैं।